आईने हिंदी के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम पहले बात करने वाले हैं रक्षा मंत्री श्री Rajnath Singh जी की अमेरिका विजिट के बारे में। हम जानेंगे कि उनकी इस विजिट का क्या महत्व है और क्यों इस समय भारत टकटकी बांध के उनकी इस विजिट की तरफ देख रहा है। दोस्तों, रक्षा मंत्री श्री Rajnath Singh जी ने पहले स्पष्ट कर दिया है कि जो डिफेंस प्रोक्योरमेंट है, इनको फास्ट ट्रैक करने का हर संभव प्रयास भारत के द्वारा किया जा रहा है और इसी क्रम में इस महीने के अंत तक रक्षा मंत्री श्री Rajnath Singh जी अमेरिका की विजिट पर होंगे और उनके इस विजिट के दौरान दो प्रमुख मुद्दे हैं जिन पे चर्चा होगी। पहला मुद्दा होगा कि अमेरिका के साथ जो टेक्नोलॉजी कोलैबोरेशन और को-प्रोडक्शन है डील्स का, इसको फाइनलाइज किया जाए और दो महत्वपूर्ण एक्विजिशन प्रोग्राम जिसमें MQ nine B drones और F four one four engine शामिल है, इन पर अमेरिका से स्पष्ट लहजे पर बात होगी। अगर हम MQ nine drones की बात करें तो ये अपने एडवांस सर्वेलेंस, रिकॉनेसेंस और स्ट्राइक कैपेबिलिटी के लिए जाने जाते हैं। ये कॉम्बैट प्रूवन है और बहुत बड़े पैमाने पर इनका इस्तेमाल युद्ध क्षेत्र में किया गया है, इसलिए भारत को इनकी कैपेबिलिटी पर कोई भी संदेह नहीं है। भारत भली भांति इनकी कैपेबिलिटी से परिचित है और यही कारण है कि इकतीस की संख्या में भारत के द्वारा ये जो ड्रोन्स हैं ये खरीदे जा रहे हैं। इनमें से पंद्रह ड्रोन क्रमशः भारतीय नौसेना के लिए होंगे, जिन्हें हम M Q nine B Sea Guardian के नाम से जानेंगे, और बाकी जो आठ आठ ड्रोन्स होंगे ये भारतीय थल सेना और वायुसेना के लिए होंगे, जिन्हें हम स्काई गार्डियन के नाम से जानने वाले हैं। अब यहाँ पर अमेरिका के साथ जो बातचीत की जाएगी वो इन ड्रोन डील को फाइनलाइज करने में की जाएगी, जहाँ पर इन ड्रोन्स का जो लोकल प्रोडक्शन है इसको लेकर बात की जाएगी। आपको बता दें कि इसमें तकरीबन अठारह से बीस परसेंट तक जो इंडिजिनस कंटेंट है वो भी हमें देखने को मिलेगा। इसके लिए जनरल एटॉमिक्स ने हामी भर दी है। इन ड्रोन्स के आने के बाद भारत की जो प्रिसीजन स्ट्राइक कैपेबिलिटी है ये कई गुना ज़्यादा बढ़ जाएगी और ये भारत की जो लॉन्ग रेंज रिकॉनेसेंस और टारगेटेड ऑपरेशंस की कैपेबिलिटी है उसको भी काफ़ी मजबूत करेंगे। यानी हमारे जो पहाड़ी इलाके हैं और दूसरे बॉर्डर एरियाज हैं जहां पर टेंशन हमेशा बनी रहती है, तो वहां पर निगरानी रखने के दृष्टिकोण से ये ड्रोन्स हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाले हैं। शायद आप में से कुछ लोगों को ना पता हो, लेकिन जब भारत और चीन के बीच में गतिरोध चरम पर था तो उस दौरान भारतीय नौसेना के M Q nine Sea Guardians ने इस इलाके पर नज़र रखी थी और यहाँ की बारीक से बारीक जो जानकारी है वो इंडियन आर्म फोर्सेस तक उनके द्वारा पहुंचाई गई थी। अब दूसरा जो महत्वपूर्ण प्रोक्योरमेंट है, हम सब जानते हैं ये जितना जल्दी हो जाए उतना ही भारत के हित में है, यह है Tejas mark two engine programme. आप सबको पता है कि General Electric F four one four के अलावा फिलहाल कोई और ऑप्शन अब हमारे पास नहीं है तेजस मार्क टू के लिए, और इसके लिए ज़रूरी ये है कि बातचीत जो कि दो हज़ार तेईस में काफ़ी चरम पर थी उसे फाइनलाइज किया जाए, क्योंकि आपको पता है कि जब दो हज़ार तेईस में भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी अपने अमेरिकी दौरे पर थे तो उसी दौरान General Electric F four one four engine को लेकर के जो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग है ये साइन करी गई थी, जहां पर America अस्सी परसेंट ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी के साथ इन इंजन्स को भारत में मैन्युफैक्चर करने के लिए तैयार था। और ये पहली बार था जब अमेरिका ने इतने बड़े पैमाने पर किसी देश को टीओटी दी हो, क्योंकि इसके पहले जिस जिन देशों के साथ कोलैबोरेशन फॉर्म हुआ वहां पर ट्वेंटी टू फोर्टी परसेंट ही जो टीओटी है ये प्रदान की जाती रही। हालांकि शुरुआत में ये माना गया था कि इस टीओटी के साथ जो हमें इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स और एक्सपोर्ट राइट्स हैं ये भी देखने को मिलेंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ। अमेरिका ने ना तो एक्सपोर्ट राइट के लिए मंजूरी दी है और ना ही इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के लिए हामी भरी है, यानी ये दोनों राइट्स अमेरिका सिक्योर करेगा अपने पास। इसका सीधा मतलब अगर हम निकालें तो ये होगा कि मान लीजिए इन इंजन्स के साथ अगर हमें किसी देश को एयरक्राफ्ट एक्सपोर्ट करना पड़ा तो पहले हमें अमेरिकी परमिशन लेनी पड़ेगी। अगर अमेरिका परमिशन देता है तभी जाकर के इन इंजन्स के साथ हम एयरक्राफ्ट को एक्सपोर्ट कर पाएंगे, अन्यथा नहीं। और आपको बता दें कि हाल ही में एक तेजस मार्क टू प्रोग्राम को लेकर एक हाई लेवल की रिव्यू मीटिंग हुई थी जो कि डीआरडीओ भवन में की गई थी। इस दौरान डीआरडीओ के अलावा जो भारतीय वायुसेना और दूसरी संगत संस्था है इनके प्रमुखों ने वहां पर पार्टिसिपेट किया था और उस दौरान तेजस मार्क टू के करंट स्टेटस और प्रोटोटाइप रोल आउट को लेकर बातचीत हुई थी। और उसके अगले ही दिन एक बड़ी रिपोर्ट सामने आती है जहां पर यह कहा जाता है कि तेजस मार्क टू का जो रोल आउट है वो 2025 में होगा। हालांकि उस दौरान शायद जबान फिसल गई या फिर गलती से बोला गया, लेकिन प्रोजेक्ट डायरेक्टर की तरफ से ये कहा गया कि जो फर्स्ट फ्लाइट है वो 2025 में आयोजित होगी, जो कि काफ़ी मुश्किल लग रहा है क्योंकि अगर 2025 के अंत तक प्रोटोटाइप रोल आउट होता है या मध्य तक भी होता है तो high speed trial, low speed taxi trial में कुछ समय लगेगा और उसके बाद 2026 के पहले थोड़ा अनरियलिस्टिक लगता है ये बोलना कि तेजस मार्क टू की पहली उड़ान को पूरा कर लिया जाएगा। लेकिन फिर भी हम बेस्ट केस सिनेरियो को लेकर चलेंगे जहां पर हम ये उम्मीद करेंगे कि जो पहली उड़ान है वो हमें 2026 के मध्य तक देखने को मिल जाए। टारगेट ये है कि तकरीबन पाँच से छः प्रोटोटाइप बनाए जाएंगे और 2029 तक इन्हें प्रोडक्शन में उतार दिया जाएगा। जी हाँ, 2029 तक प्रोडक्शन को शुरू करने की बात की गई है और जो पहला एयरक्राफ्ट है वो 2030 तक भारतीय वायुसेना को हैंड ओवर कर दिया जाएगा। और अगर हम बेस्ट के सिनेरियो से हटके भी बात करें तब भी 2032 तक ये जो एयरक्राफ्ट है ये इंडियन एयरफोर्स को ज्वाइन कर लेगा। तकरीबन 200 से ज़्यादा जो एयरक्राफ्ट है ये इंडियन एयरफोर्स को ज्वाइन करने वाले हैं। Tejas mark two Tejas series का सबसे एडवांस फाइटर एयरक्राफ्ट होगा, जिसमें हमें एडवांस उत्तम एसा रेडार देखने को मिलेगा जो कि बन के तैयार है। और सेम यही उत्तम एसा रेडार आपको मिग ट्वेंटी नाइन के में और यूपीजी में भी आने वाले भविष्य में देखने को मिलने वाला है। इसके अलावा इसके लिए जो एडवांस एवियोनिक स्वीट है ये बन के तैयार है। इंफ्रारेड सर्चिंग ट्रैक सिस्टम को हॉकर एक हंड्रेड जो एयरक्राफ्ट है उससे टेस्ट किया जा रहा है, जहां पर अभी तक के जो रिजल्ट हैं वो सकारात्मक ही हैं। और अगर हम तेजस टीम के मेंबर्स की बात करें तो उनका ये कहना है कि इसमें एडवांस लेवल के जो कंपोजिट मटेरियल्स हैं इनका इस्तेमाल किया गया है, जिसकी वजह से इसकी जो स्टेल्थ प्रोफाइल है ये भी काफ़ी एडवांस होने वाली है। तो कुल मिलाकर के तेजस भारतीय वायुसेना की बैकबोन बनेगा और जब ये एयरक्राफ्ट 2035 तक बड़ी संख्या में हो जाएंगे तब भारतीय वायुसेना अपने मिग ट्वेंटी नाइन यूपीजी और जैगुआर जैसे जो एयरक्राफ्ट हैं इनको रिप्लेस करने का काम करेंगे और ये काम तेजस से ही होने वाला है। खैर, ये तो थी पहली अपडेट। दूसरी अपडेट अब तेजस मार्क वन प्रोग्राम को लेकर आई है। अब आप में से बहुत सारे लोग तेजस मार्क वन ए का इंतजार कर रहे हैं, तो पहले आपका हम स्वागत खुशखबरी से ही कर देते हैं।
जो सर्टिफिकेशन टेस्ट हैं ये लास्ट स्टेजेस में है, ये कभी भी कंप्लीट हो सकते हैं और दो से तीन हफ्ते में जो पहला तेजस मार्क वन ए है ये इंडियन एयरफोर्स को डिलीवर कर दिया जाएगा, ये ऑलमोस्ट कंफर्म हो चुका है। अब इसके अलावा हटके एक बुरी खबर ये है कि जनरल इलेक्ट्रिक को लेकर एक रिपोर्ट सामने आई है जहां पर कहा गया है कि 2025 तक भी General Electric full production capacity का सिर्फ 90% यूटिलाइज कर पाएगी। नॉर्मल प्रोडक्शन शुरू होने में इंजन्स के 2026 तक का समय लग सकता है और भारत को इसके लिए इंतजार करना पड़ेगा। सप्लाई चेन इश्यूज लगातार नॉर्मल तो हो रहे हैं, लेकिन अभी भी पूरी तरीके से स्थिति को सामान्य होने में एक वर्ष का समय लग सकता है और ये भारत के लिए इंपॉर्टेंट है कि भारत इसका वेट करे। हालांकि इंजन स्वैपिंग को लेकर बात चल रही थी जिसका कोई ऑप्शन ही नहीं है, क्योंकि इंजन स्वैपिंग का मतलब है कि हमें एडिशनल फोर इयर्स इन्वेस्ट करने पड़ेंगे और आप सब जानते हैं कि आईएएफ के पास इतना समय नहीं है। कॉन्टैक्ट के हिसाब से जनरल इलेक्ट्रिक को 16 से लेकर 24 इंजन प्रतिवर्ष के दर तक भारत को सप्लाई करने थे, लेकिन अभी इस टारगेट को पूरा करने में तकरीबन एक वर्ष का समय जनरल इलेक्ट्रिक और लगाने वाली है। तो कुल मिलाकर अभी हम ये कह सकते हैं कि जो हमारी एडिशनल 97 तेजस मार्क वन ए की डील थी ये भी अधर में लटक चुकी है। इसको लेकर अब इस सितंबर में एक रिव्यू मीटिंग का आयोजन किया जाना है और उस रिव्यू मीटिंग में ये डिसीजन लिया जाएगा कि इस डील का क्या करना है और अगर जनरल इलेक्ट्रिक की तरफ से कोई स्पष्ट टाइमलाइन नहीं बताई जाती है या यहाँ पर अंदाजन ये नहीं अंदाज़ा लगाया जा, जा सकता कि इंजन कब तक मिलेंगे, तो फिर ये डील 2025 तक डिले कर दी जाएगी, पोस्टपोन कर दी जाएगी। और जब मिनिस्टर ऑफ डिफेंस आश्वस्त हो जाएगी कि इंजन सही संख्या में आ रहे हैं तभी इस डील को फाइनलाइज किया जाएगा। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।